Hey everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं पोटैटो करी, जिसमें हम एक ट्विस्ट करने वाले हैं। हम इसमें डालेंगे मुंगौड़ी। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें मस्टर्ड ऑयल लेना है और उसे गर्म होने देना है। फिर हम इसमें डालेंगे तेज पत्ता, बे लीव्स, हम इसमें डालेंगे साबुत लाल मिर्च। इसके बाद हमने इसमें डाला है दो मुंगौड़ी। मुंगौड़ी को हर साइड से पकाना ज़रूरी है, तो हम इसे पलट पलट कर हर साइड से अच्छे से पका लेंगे, तभी इसका टेस्ट अच्छा आता है, वरना ये आपको रॉ पता चलेगी खाते समय। तो अब हमने इसको अच्छे से पका लिया है, देख लीजिए। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा, यानी कि क्यूमिन सीड्स, और इसके बाद हम इसमें रफली चॉप्ड अनियन डालेंगे। तो हमने यहाँ पे अनियन डाल लिया है, जो कि हमने रफली चॉप्ड किया था। इसके बाद हम इसमें डालेंगे वन टोमेटो, वो भी हमने रफली चॉप्ड किया है। तो अब हम इन दोनों चीज़ों को अच्छे से पकाएंगे। टमाटर के गलने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट। सॉल्ट आपको एज़ पर योर टेस्ट लेना है। और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए टमाटर को गला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो हमने इसमें डाला half teaspoon turmeric, half teaspoon chilli powder और वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे मीट मसाला। ये एवरेस्ट का मीट मसाला है। और सभी चीज़ों को कर लेंगे अच्छे से मिक्स। और अब हमें मसाले को अच्छे से पकाना है। तो अगर आपका मसाला नीचे लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, और अगर नहीं लग रहा है तो आप इस तरह से इसको एक से दो बारी हाई फ्लेम पर चला के मिक्स करके और उसके बाद इसे ढक दीजिए लो फ्लेम पे, और उसके बाद आप देखेंगे ऑयल साइड साइड आपका सेपरेट होने लगेगा। तो जैसे ही ऑयल सेपरेट हो जाए, आपको थोड़ी देर और इसे भून लेना है। जितना अच्छा मसाला भूनेंगे सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। तो यहाँ जो टमाटर मुझे थोड़े बहुत भी खड़े खड़े दिख रहे हैं, उसको मैं अच्छे से दबा दबा कर मैश कर लूँगी, ताकि ये हमारे करी में हमें पता ना चले। तो ये अच्छे से गल भी रहे हैं और हमने उसको जितना बचा हुआ था वो सब मैश कर लिया। और ये अब हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है। तो देख सकते हैं जहाँ जहाँ मैं हटा रही हूँ तेल अपने आप सेपरेट होता जा रहा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बॉइल्ड पोटैटो, जो कि हमने यहाँ पे थ्री बॉइल्ड पोटैटो लिया है। और सभी चीज़ों को, यानी कि इन पोटैटो को अब हम इस मसाले के साथ अच्छे से कोट होने तक फ्राई करेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। ये हमारे जितना भी मसाले हैं ये पोटैटो में अच्छे से कोट हो गए। अब हम इसे हाई फ्लेम पे एक से दो बारी मिक्स करेंगे और उसके बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे।
और ये जितने भी आलू आपको खड़े खड़े लग रहे होंगे, आप उसे भी अच्छे से इस पलटे की हेल्प से फोड़ लीजिए, ताकि ये छोटे छोटे टुकड़े हो जाएँ तो वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अब हम इसमें ऐड करें हैं वाटर। जितनी आपको ग्रेवी चाहिए आप उसके अकॉर्डिंग पानी ऐड कर लीजिए। और वाटर ऐड करने के बाद हम वेट करेंगे कि वाटर अच्छे से खौलने लगे और इसमें हम डालेंगे हाफ से भी कम आपको इसमें ऐड करना है आमचूर पाउडर। और उसके बाद उतना ही हमने ऐड किया है गरम मसाला। गरम मसाला भूना नहीं जाता है, इसीलिए हमेशा लास्ट में आपको ऐड करना है। तो अब सभी चीज़ों को हमने कर लिया अच्छे से मिक्स। वाटर हमारा खौलने लगा, यानी कि ग्रेवी खौलने लगी। अब हम इसमें डालेंगे कोरिएंडर्स यानी कि धनिया की पत्ती। अब हम सभी चीज़ों को कर लेंगे मिक्स और अब हम इसे हाई फ्लेम पे खौलने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए अच्छे से खौलने लगा है। अब हम इसे ढक देंगे और गैस की फ्लेम को कर देंगे स्लो। सिम पर कर दिया है। अब यह अच्छे से थोड़ी देर तक पकेगा। ये देखिए काफ़ी बढ़िया से पक गया है सभी चीज़ें एकदम। बीच में अगर आप चाहें तो एक से दो बार इसे आकर खोल कर आप चला भी दीजिए, क्योंकि ग्रेवी डली रहती है, वाटर डला रहता है तो कोई ज़रूरत नहीं होती है, जलता नहीं है। ये देखिए मैंने कर दिया गैस को ऑफ, गैस की फ्लेम ऑफ हो गई है और ये बनकर तैयार है हमारी सब्जी। तो मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.